विश्व स्वास्थ्य दिवस पर जबलपुर शहर में एक वृहद स्वास्थ्य शिविर का आयोजन दिव्यांगजनों के लिए किया गया। इस शिविर में आफरीन और अलसफा नाम की दो बच्चियां अपने परिवार के साथ पहुंची, जिनकी हर संभव मदद के लिए जिला कलेक्टर इलैया राजा टी ने संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। रेड क्रॉस सोसाइटी के आशीष दीक्षित ने बताया, जिस प्रकार से दिव्यांगजनों के लिए 7 अप्रैल को वृहद स्वास्थ्य शिविर स्कूल में लगाया गया था, जिसमें आफरीन और अलसफा आई, जिन्हें जिला कलेक्टर द्वारा दोनों बच्चियों को 600-600 सामाजिक न्याय पेंशन और दोनों बच्चियों को 1 लाख का बीमा देने की तैयारी जिला प्रशासन द्वारा की गई, जिसके लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। 5000 रुपए की तत्कालिक सहायता जिला कलेक्टर के निर्देश पर रेड क्रॉस सोसाइटी द्वारा दी गई। बच्चियों के पिता द्वारा बच्चियों के इलाज में काफ़ी धन खर्च कर दिया गया था, अब उनके पास पैसों की कमी है बच्चियों के इलाज के लिए, इसीलिए हर संभव प्रयास जिला प्रशासन के द्वारा किया जाएगा।
विकलांग शिविर लगा रहा वहाँ MLO college में, तो वहाँ पे कलेक्टर साहब आ गए रहे, देखे रहे और देखते साथ बोले कि क्या है, तो मैंने वो मानसिक रूप से 100% पूरी विकलांग है, इनका ब्रेन नहीं है। तो कलेक्टर साहब देख के बड़ा हैरान भए, तो उन्होंने बोले ठीक है आप एक काम करिए, मैं दोनों का 1-1 लाख रुपए का बीमा बना देंगे, साल पे 1-1 लाख रुपए दोनों का मिलेगा, 2 लाख रुपए साल मिलेगा। और हमने बोले इनको पेंशन भी आज तक नहीं मिल रही है। तो फिर मंगल के दिन हमने यहाँ पे आए कलेक्टर साहब के पास, कलेक्टर साहब का ने पूरे सब चीज़ का आदेश कर दिया उन्होंने कि इनकी जो जो योजना भी है विकलांग की सब इनको पूरी तरीके से इनको मिले। तो कलेक्टर साहब का मैं बहुत बड़ा आभारी हूँ कि उनने बहुत अच्छा काम किया और हमारे लिए समझ लो सारी स्कीमों को उनने आर्डर कर दिया। मोहम्मद शाहिद कुरैशी।
सर, ये हाल ही में दिव्यांग शिविर हुआ था आपका, उस दिव्यांग शिविर में दो बच्चियां आई थी, दोनों ही बच्चे को ये बता रहे कि उनका ब्रेन है वो काम नहीं कर रहा है। तो जिला प्रशासन ने किस तरह से इन दोनों बच्चियों की मदद की है, बता लूँ इन दोनों से? जी सर। सर किस तरह से?
जी, आपका बिल्कुल सही कहना है कि जिला कलेक्टर महोदय के प्रयास से हमने मानसिक दिव्यांगजनों के लिए 7 अप्रैल को MLB school में एक वृहद शिविर का आयोजन किया था, जिसमें आफरीन और अलशफा ये दोनों मानसिक दिव्यांग बच्चियां आई हुई थीं। इन दोनों का प्रकरण सामने आते ही हमने इनकी जो मानसिक दिव्यांगों के लिए दी जाने वाली 600 रुपये प्रति माह की पेंशन है, वो आफरीन के लिए चूँकि उसकी आयु 6 वर्ष से अधिक है वो प्रारंभ की। साथ ही मानसिक दिव्यांगों को 600 रुपये की जो विशेष सहायता दी जाती है, इस प्रकार कुल 1200 रुपये प्रति माह उनको मिलेंगे, वो स्वीकृत किए हैं। साथ ही निरामया बीमा योजना के तहत जो है इनका प्रकरण तैयार किया जा रहा है, जिसमें इनका 1 लाख रुपये प्रतिवर्ष तक का बीमा होगा, जिसमें इनके इलाज और ओपीडी, दवाइयों, फिजियोथेरेपी आदि के खर्चे भी ये रिम्बर्स करा सकते हैं। साथ ही जो दूसरी बच्ची है अलशफा, वो चूँकि 6 वर्ष से कम है तो उसका हम निरामय बीमा योजना में प्रकरण तैयार कर रहे हैं और उसका भी 1 लाख रुपए का बीमा प्रारंभ करा रहे हैं। जैसे ही उसकी आयु 6 वर्ष होगी तो उसकी भी दोनों पेंशन प्रारंभ कर दी जाएंगी।
रेड क्रॉस से भी मदद की गई है।
रेड क्रॉस से भी कलेक्टर महोदय द्वारा उसको 5,000 रुपये की तत्कालिक सहायता दी गई है।
क्योंकि सर बच्चे के पिता हैं वो बेरोजगार हो गए, उनका ये कहना था कि पूरा पैसा उन्होंने दोनों बच्चों के इलाज में लगा दिया है, तो क्या उनके बच्चे के पिता हैं उनको भी किस तरह मदद की जाएगी?
हाँ, जो है अभी हम उसके लिए भी प्रयास कर रहे हैं। प्रारंभ में हम जो है बच्चियों के प्रकरण तैयार कर रहे हैं, उसके बाद उनके पिता की परिस्थिति को समझते हुए उनके लिए भी प्रशासन की तरफ से हर संभव सहायता उपलब्ध कराई जाएगी।
Thank you. Thank you.
Jabalpur से आशीष वाथरे की रिपोर्ट।